दोस्तो इस साल भारत को दो बड़े टूना मेंड खेलने पहला एशिया कप और दूसरा वर्ल्ड कप ऐसे में भार्टी टीम के पास पहुती कम समय बचा है भार्टी किर्केट बॉल्ड ने महेंद सिंग धोनी के साथ मिलकर एशिया कप के लिए भारत की 18-18 टीम का एलान कर द लित वाएं आखिर को नवे तीन खतरनाक भारती खिलाड़ी जिनको इसलेक्टरों ने बाहर का रास्ता दिखाया है और इन खिलाड़ियों का कसूर किया था जिसकी वज़े से इनको शामिल नहीं किया और भारत के कहों से 18 खिलाड़ी जिनको 20 जायी ने एशिया कप के ओपनिंग जोड़ी की तो बेसी सी आई ने चार खतनाग ओपनर बल्ले बाजों को शामिल किया है पहले ओपनर बल्ले बाज है पूरी दुनिया के और भारत के हिट मैंन कहे जाने वाले रोई सर्मा रोई शर्मा एक ऐसे खिलाड़ी है जिन्हों ने एक देशी मैचों में सब करनी होगी वैसे दोस्तों रोई सर्मा के साथ आम तोर पर आपको शिकरदवन या फिर केल राहूल ओपनिंग करते हुए दिखेंगे लेकिन इन दोनों बल्ले बाजों का खराब पिर्दसन को देखते हुए इस बार आपको एशिया कम में रोई सर्मा के साथ शुभन गिल नजर आएंगे शुभन गिल ने नोजी लेंड के खिलाब दोरा सतक ठोक सभी को हैरान कर दिया था और आई पिल दोजाटेज में अपनी शांदार पिर्दसन के दम पर पूरी दुन्या को अपना दिवाना बनाने वाले शुभन गिल रोई सर्मा के साथ ओपनिंग के लिए चैन करता हो कि पहली पसान है शुभन की भारत के लिए एशिया कम में तुरूप का इका साबित हो सकते हैं दोस्तों आपको बता दें की बैक अप के तौर पर बीसी जी आई ने दो और ओपनर को इस डिस्कॉर्ट में रखा है वहीं तीसरे ओपनर होंगे जिन्होंने हाली म किर्केट इतियास का सबसे तेज दोरा सटक भो किर्केट जगण में संसीनी मचा दी दी ये खिलाड़ी बलेबास के साथ एक बैतिरीम विकेट कीपर है हम बात करना है इशान किसन की इशान किसन को जरूरत परने पर आपको ओपनिंग करते हुए दिख सकते हैं और ये फास बात के सबसे कतलनाग उपनर बलेबाज है आई पील में इन्हों ने अपने बल्लेबाजी से सभी को चोका दिया था दोस्तों यहो गए भारत के चार खतलनाग और आप आए जानते हैं बाती टीम के मिडिर आडर के बारे में बीडिज दी जी ने चार कतलनाग बल्लेबास क रखा है तो किसी भी टीम की धजियां उखा सकते हैं पहले मीडी राडर बल्ले बाज होंगे हम सभी के चहिते किंग रन मसीन विराट कोली इस समय वर्ड के सबसे खतरनाक बल्ले बाज हैं आई पेल में लगतार दो सटक ठोग और वेस्टन डीज के खिलाब टेस्ट में सटक लगा कर बेधरीन पारिया खेल कर ये एलान कर दिया है कि इस बार एशिया कम में पाकिस्तान के गेंदबाश शाहिन अफिरीदी और नसीम सार और हैड इस राउल के खिलाब अच्छी बल्ल सब्सक्राइब लोग जानते हैं कि केल राउल कितने खतनाक बल्लेबाश हैं हम सबी लोग उम्मेद कर रहें ये एश्या कम में अपनी फार्म को हासिल कर और खतनाक बल्लेबाश करके भारती टीम को एशिया को गिताएं तीसरे मीडियराटर बल्लेबाश होंगे सिरेज ऐस इस साल 2022 में भारती टीम में सबसे जाता रन बनाये थे पर उनका इंजरी के चलते ये कुछ महिने से मैदान से दोर रहें एश्या कम में पूरी तरह से फिट होकर धमाकेदार वाफसी करेंगे वहीं इस इसकार्ट के चोथे मीडियराटर बल्लेबाश होंगे संजू इस का फैने आएपर में कंचरट का पिदल संग किया था जिसके दम पर ये जगा बनाने में काम्याब हुए हैं उनके पास मौका हो गा इस एश्या कर में अपनी बल्लेबाशerry से इस कहर्ट में आई लिगिट कीपर बल्लेबाशों को मिड़ा नग जो हैं जो किसी भी मैश क कर रोग अपने दम पर बदल सकते हैं पहले अलोंडर होंगे भारती टीम को उपकर्थान हार्दिक पांडिया जो 6 नंबर पर इनसे खतनना कोई अलोंडर है नहीं जो अपने बल्ले और गेंज से कमाल का पिदसन करते हैं वहीं हार्दिक पांडिया के आखड़ों के बात करने तो वन्डे मुकाबलों में उन्होंने 1600 से भी जादा रन बनाए और गेंज बाजी में 72 विकिन लिए जो बतार अलोंडर कमाल के आखड़े हैं वहीं दूसरे अलोंडर है रवीन जडेजा जो अपनी खतननाग फिल्डिंग के साथ बल्ले और गेंज दोनों से खतननाग पि जिन्हों ने अपने खेल से सभी को दिवाना बना दी आच्छार पटेल ने जहां वन्डे मुकाबलों में काफी कम मुकाबले खेलते हुए 58 विकिड लेने के साथ बल्ले से भी कमाल का प्रिदसन किया है वहीं इस इसकार्ट के चवते आलोंडर होंगे साड़ो ठाकुर जो अपनी खतनाक गोगली के लिए जाने जाते हैं चैल अब तक वन डे में 22 मैचों में 121 विकिल ले चुके हैं चैल मिडिल ओरों के घाता गेंदबाज माने जाते हैं वहीं दूसरे इस्पिन गेंदबाज होंगे योगा रवी विसनोई खेलेंगे इन्होंने आईपेल में ख तरह से घैन बाज होंगे चस्पि बुम्रा पोरी तरह से ठीट होकर भार्ती चीम से जोड कर एशिय कम में खेलते दिखेंगे यहां जिएान अपनी करते लिए ICK सै maintenant सैंट हैं इसकॉर्ट के 2 2 24 मैंच तीलिटीयर निकाले हैं जो पतौर बझालर अच्छे ख़्वाइब आते हैं वहीं इसकाट के चोटे और आखरी बालर होंगे अर्शदीर सिंग खेलेंगे ये डेट औरो में खतनाक गेंद बाजी के लिए जाने जाते हैं जिनके खिलाब किसी भी बन्लेबास को खेलना आसान नहीं होता है तो दोस्तों यह थी भारत की 1870 टीम जो एशिया कब के यह चुनी गई है तो आई यह जानते हैं वो कौन से बतकिस्मत खिलाड़ी है जिनको चैन करता हूं ने एशिया कम में नहीं चुना आए इस लिस्ट के पहले खिलाड़े हैं कपर सिंग कहे जाने वाले सिकर धवन जिन्नों ने आई पिल ने गजब का पिदसन किया था और ICC के बड़े टूनामिन में बहुती कतलनाग बनले बाजी करते हैं इनको चैन करता हूं ने एशिया कम में नहीं चुना आए वहीं दूसरे खिलाड़े कुल्दीब यादो हाला कि इस साल IPL उनका बेतर नहीं रहा जिसके लिए वे जाने जाते हैं लेकिन पूरी दुनिया जानती कुल्दीब यादो किस लेवल के खिलाड़े हैं कुल्दीब निक कई एहम मौकवे में विकेट दिला कर टीम इंडिया को जीत दिलाने में एहम भूका निभाई थी वहीं इस लिष्ट के तीसरे खिलाड़े हैं सुरुकुमार यादो जो दुनिया के नंबर वन टी- सब्सक्राइब को जीत पहलेएं हैं की फिरके लाइक कर दे जो किया चैनयल को सब्सक्राइब